बर्मानी स्किंकेर नगरोटा बगवा हिमाचल में होने बाले तीन बिधान सबाब एक लोकसबा सीट पर चुनाब में भाजपा की जीत तय है ये बात भाजपा मुखे परबता रंधीर शर्मा ने कहा कि भाजपा ने उसी वक्त उपचुनाब की तयारी शुरू कर दी थी जिस वक्त ये सीटे खाली हुई थी उन्होंने कहा कि जगजगा पर विकास कारियों का भी आज शीला न्यास किया जा रहा है भाजपा का पलड़ा भारी है इन सबी सीटों पर भाजपा आगे है भाजपा पूरी तरीके से तयार है आम लोगों के मुद्दे पर हमेशा भाजपा चुनाब लड़ती है इसलिए लोग भली भांती जानते हैं किसकी नितियां जन विरोधी हैं और किसकी जनता के हित्में हैं देखे भारती जनता पार्टी इन उप्चनाव को लेकर पूरी तरह से गंभी है और पूरी तरह से तैयार है जब से ये सीटें खाली हुई हैं भारती जबता पार्टी ने तब से ही इनके उप्चनाव की तैयारी शुरू कर दी थी संगटन स्तर पर हर विधानसवा क्षेत्र के कारेकरताओं को सुक्रिया करने की दृष्टी से हमारे प्रभारी से प्रभारी संगटन महामंत्री और प्रदेशा देख जी ने मिलकर बैठके की हैं कारेकरताओं को सुक्रिया किया है और सरकारी स्तर पर स्वयम मानिय मुख्या मंत्री जी ने हर विधानसवा क्षेत्र का दौरा किया है वहाँ जो विकास कार्या चले हैं उनका शिल्यानियास किया है जो पूरे हो गए उनके उद्गाटन किये हैं और बड़ी बड़ी जनसभाओं को संबोधित किया है इसलिए हम संगटन और सरकार दोनों स्थर पर इस चुनाओं के लिए तैयार है और अब बहुतर तालमेल संगटन और सरकार में है इसलिए उस अधार पर हम कहना चाहेंगे ये चारों सिते भारती जनता पार्टी जीतेगी मुद्दे तो चुनाओं में आते हैं मुद्दो के अधार पर अगर हम देखें तो भारती जनता पार्टी का पलड़ा भारी है क्योंकि हमारी केंदर और परदेश सरकारों ने देशित परदेशित और जनुट में अनेक ऐसी योजना है चलाई है जिनका लाब आम जनमानस क को मिल रहा है उसके कारण निश्ची कुरुव से आम जनता का जुकाओ भारती जनता पार्टी की ओर है उस अधार पर हम कहेंगे भारती जनता पार्टी ये चुनाओ जीते की पुझवल हिमाचल के लिए शिमला से यूरू इमाचल प्रदेश के विश्वस निये जुएलर भूशिन जुएलर सोलन